नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभय मित्तल और स्वागत करता हूं आप सभी का UDAAN INFINITY के यूट्यूब चैनल पर। आज हम देखेंगे CDSE 2021 के लिए प्रिपरेशन strategy For Physics। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं CDSE exam का जो सिलेक्शन प्रोसेस है, आगे का क्या प्रोसेस रहेगा और UDAAN INFINITY आपको कैसे सपोर्ट करेगा, इसको लेकर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पर जा करके अभी जो है उस वीडियो को जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। देखिए, अब बात करते हैं अगर PHYSICS की प्रिपरेशन strategy की, तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि PHYSICS जो है वो पार्ट है GENERAL SCIENCE का, और GENERAL SCIENCE जो है वो भी सिर्फ एक पार्ट है जीके के पेपर का। यानी CDSE का जो जीके का पेपर है जिसमें कि आपके 120 क्वेश्चंस होते हैं फॉर 200 मार्क्स, उसका सिर्फ एक पार्ट है GENERAL SCIENCE और उसका भी सिर्फ एक पार्ट है PHYSICS। तो PHYSICS के लिए आपको कोई बहुत लंबी चौड़ी ऐसी प्रिपरेशन नहीं करनी है कि आपके 100 क्वेश्चंस आने वाले हैं। PHYSICS से जो आपका एवरेज मिलता है क्वेश्चंस का वो मिलता है 10 टू 12 क्वेश्चंस पर ईयर। ये आपको जो है PHYSICS से मिलने वाले हैं 10 टू 12 क्वेश्चंस। अब मैं इसमें ही बता रहता हूँ, ये आपके ईजी लेवल के ही क्वेश्चंस रहेंगे, आपके बहुत डिफिकल्ट लेवल के नहीं रहेंगे। बट प्रॉब्लम क्या है, ये सारे सारे बेस्ड होते हैं आपके कॉन्सेप्ट पर। और नॉर्मली स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, वो PHYSICS में मान के चलते हैं कि हमारा PHYSICS का एग्जाम क्लियर हो जाएगा based on facts and data. But ये फैक्ट्स और डेटा पर नहीं है, आपका एक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होता है। और UPSC आपके लिए ऐसे क्वेश्चन डिजाइन करेगा जहाँ पर आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट के बेस पर ही सॉल्व कर पाएंगे। आप अगर फैक्ट्स डेटा को रट लेंगे तो आपका काम उससे नहीं हो पाएगा। तो चलिए हम देखते हैं अपनी ये strategy. तो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं strategy में कि ये PHYSICS जो आपकी आपकी 100% स्कोरिंग होनी चाहिए। इवन मैं तो कहता हूँ GENERAL SCIENCE से ओवरऑल जो आपके आते हैं GENERAL SCIENCE से आपके 25 क्वेश्चंस करीब आ जाते हैं हर साल। पूरी पूरी GENERAL SCIENCE 100% स्कोरिंग आपके लिए होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री ये ऐसे सब्जेक्ट्स हो सकते हैं जहाँ पर एक बहुत वाइल्ड जो सब्जेक्ट का फील्ड है वो आपको कवर करना पड़ता है। बट GENERAL SCIENCE में जो है सब कुछ एक कंसाइज है। कंसाइज के लिए हालांकि आपको सही गाइडेंस की ज़रूरत है कि आपको क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, क्या छोड़ना चाहिए, ये भी पता होना ज़रूरी है। इस गाइडेंस के लिए UDAAN INFINITY आपके लिए अवेलेबल है और आप जो है हमारे कोर्सेज़ की जानकारी जो नीचे दिए गए नंबर है उन पर कॉल करके आप कभी भी ले सकते हैं। तो ये लेकिन आपको ध्यान रखना है कि PHYSICS हो या पूरा GENERAL SCIENCE, आपको 100% स्कोर करना है उसमें, ये आपका टारगेट रहना चाहिए। सेकंड थिंग मैं आपको बता दूं कि PHYSICS के एग्जाम में हमेशा जिन्होंने नाइन टेंथ की में NCERT को स्टडी किया है उनके लिए इस एग्जाम में एक एज रहेगा। तो नाइन टेंथ NCERT वालों के लिए एज है, ये बात एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। तो अगर आप किसी दूसरे बोर्ड से हैं जिन्होंने शायद NCERT की बुक्स को स्टडी नहीं किया है, या फिर अगर आपने जो नाइन टेंथ में आपके पास जो साइंस ही नहीं था एज अ सब्जेक्ट, क्योंकि वो लोग भी CDSE में एलिजिबल हैं, तो फिर आपको जो है इनको स्टडी करना पड़ेगा।
ये सीधी बात है, आपको स्टडी करना पड़ेगा। हाँ, इनको शॉर्ट वे में और स्मार्ट वे में कैसे स्टडी कर सकते हैं वो आपको UDAAN INFINITY पर आपको जो है ये इसके लिए कंटेंट मिलेगा, बहुत अच्छा कंटेंट मिलेगा। आप उसके लिए मैंने बताया, आपको कोर्स की कोई भी जानकारी लेनी है तो आप नंबर पर कॉल कर सकते हैं, नीचे नंबर चल रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में भी आपको नंबर्स मिल जाएंगे। तो नाइन टेंथ की एनसीईआरटी को आपको जरूर फोकस करना है, ये आपको बहुत अच्छा एज देगी। खैर मैं इतनी गारंटी तो आपको दे देता हूँ कि अगर नाइन टेंथ की एनसीईआरटी जो है वो इन्फॉर्मेशन का अगर इतना बड़ा भंडार है तो सीडीएस का एग्जामिनेशन तो उसमें सिर्फ ये है, बस ये है एनसीईआरटी और ये है उसमें सीडीएसई। तो ध्यान रखिए कि सीडीएसई तो उसके लिए बहुत छोटा है। अब नाइन टेंथ की एनसीईआरटी को भी आपको स्मार्ट वे में स्टडी करना पड़ेगा, वो मैं आपको बताऊंगा आप कैसे करेंगे। अब थर्ड क्या है कि इसमें मैंने पहले भी आपको बताया आपको किस पर ध्यान देना है, आपको यहाँ कॉन्सेप्ट पर। PHYSICS में तो कोई ट्रिक्स आपकी होती ही नहीं है, कोई ट्रिक नहीं है, कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे मैं आपको बता सकूं कि जो है कि क्या ट्रिक लगा करके आपके जो है मार्क्स इंक्रीज हो जाएंगे। आपको कॉन्सेप्ट पर ध्यान देना है। हाँ, आपको इन डेप्थ नहीं जाना, PHYSICS के एग्जाम के लिए आपको इन डेप्थ जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, केवल आप अपना बेसिक कॉन्सेप्ट है ना, बेसिक वो क्लियर रखिए, बस इतना आपको करना है। अब जो है नेक्स्ट मिस्टेक, नॉर्मल स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जब उनसे बेसिक कॉन्सेप्ट बोला जाता है तो वो क्या करते हैं कि मैथ्स वैथ्स में तो हमने काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, PHYSICS में वो न्यूमेरिकल्स छोड़ देते हैं। अब मैं ये बात एक्सेप्ट करता हूँ कि टेन ट्वेल्व जो क्वेश्चन हैं PHYSICS के, यहाँ पर जो टेन ट्वेल्व थे, उन टेन ट्वेल्व में से केवल जो है आपके टू टू थ्री क्वेश्चन ही ऐसे होंगे जो होंगे आपके numerical based, just two to three questions. लेकिन मैंने आपको क्या बोला, अगर आपको सीडीएस में स्कोर करना है और अच्छा स्कोर करना है, क्योंकि आप मेरी पहले वाली वीडियो देख सकते हैं, वहाँ मैंने बताया था रिटर्न का क्या इंपॉर्टेंस है, मेरिट तक आपका इंपॉर्टेंस होता है, मेरिट आउट हो जाते हैं स्टूडेंट्स उसकी वजह से। आपको मेरिट आउट नहीं होता है तो आपको क्या करना है, GENERAL SCIENCE या PHYSICS कुछ भी आपको हंड्रेड परसेंट स्कोर करना है। हंड्रेड परसेंट स्कोर मतलब न्यूमेरिकल्स मत छोड़िए, न्यूमेरिकल्स भी करिए। अब इसके लिए हालांकि ये ज़रूरी नहीं है कि आप एनसीईआरटी की पूरी एक्सरसाइज उठाएं, पूरे न्यूमेरिकल्स करें, ये ज़रूरी नहीं है। उसके लिए जो है पूरा आपको यहाँ से गाइडेंस हम देंगे कि आपको क्या करना चाहिए और क्या छोड़ना चाहिए। नेक्स्ट है make short notes for revision topic. तो आपको क्या है, शॉर्ट नोट्स अपने जरूर बनाने हैं PHYSICS के लिए, और आपको जो टॉपिक वाइज बनाने हैं। ये शॉर्ट नोट्स आपको अगर आप हमारा ये वीडियो कोर्स परचेज करते हैं तो आपकी वीडियोस में, हमारी वीडियोस में आपको शॉर्ट नोट्स मिल जाएंगे, वहाँ से आप स्क्रीनशॉट लेकर के या किसी तरह से सेव करके उनको अपने काम में ले सकते हैं। बट बेटर होगा अगर आप अपने शॉर्ट नोट्स बनाएं तो उससे अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता। जो आपके अपने शॉर्ट नोट्स होंगे वो वो होंगे जो आप याद रख के तब बनाते हैं। याद रखिएगा मेरी बात को, कभी ये मत करिएगा कि फॉर्मूला देखा कॉपी किया नोट्स में डाल दिया, नहीं। शॉर्ट नोट्स का वो आपके नोट्स होते हैं। शॉर्ट नोट्स का मतलब होता है जो आपको आता है, जो आपको याद है, बिल्कुल अच्छे से आपको याद है, वो आपने अपने हाथों से लिखा है बिना देखे, वो आपके शॉर्ट नोट्स में आता है। ये शॉर्ट नोट्स ही आपकी प्रिपरेशन की जान होते हैं, बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है कि solve question only when right answer is available. ये चीज़ मैं मैथमेटिक्स के लिए भी कह सकता हूँ, फिजिक्स के लिए भी कह सकता हूँ, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी के लिए कह सकता हूँ कि सी डी एस ई जैसे एग्जाम जो है, जो यूपीएससी कंडक्ट कराता है, वहाँ पर अगर आंसर आपके पास अवेलेबल नहीं है ना, तो आप क्वेश्चन को सॉल्व ही मत करिए। केवल उन्हीं क्वेश्चंस को आप लीजिए जिनके आंसर आपके पास अवेलेबल हैं। क्यों? क्योंकि क्या होता है, यूपीएससी के जो ऑप्शन हैं कुछ अजीब तरह के होते हैं। अजीब इन द सेंस ये है कि वो कुछ आपकी अलग ही एबिलिटी को चेक करना चाहते हैं जो आपकी कॉन्सेप्ट बेस्ड एबिलिटी है। तो अगर आपने किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, उस पर आपने टाइम लगा दिया और जो है उसके बाद जो आपका ऑप्शन मैच नहीं किया तो हो जाएगी गड़बड़। तो इसीलिए प्रैक्टिस के टाइम से ही ध्यान रखना, वही क्वेश्चन करिए इसका राइट आंसर पता हो, और अनटिल एंड अनलेस आपका राइट आंसर मैच नहीं कर रहा है तब तक यानी आपका क्वेश्चन को लेकर के डाउट क्लियर नहीं हुआ, वो आपको अपना क्लियर करना है, उसके बाद ही आपको जो है नेक्स्ट टॉपिक पर आना है। UDAAN INFINITY की तरफ से आपको जो भी क्वेश्चन दिए जाएंगे, चाहे वो एज ए प्रैक्टिस क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करें या आप कहीं से भी अपनी तरफ से जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते हैं सीबीएसई के, सीडीएसई के, तो वो आपको ध्यान रखना है क्या कि वो राइट आंसर के साथ ही करने हैं। सीडीएसई के लिए मैं आपको बता देता हूँ, इंटरनेट पर आपको यूपीएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आपको सीडीएस के सारे के सारे पास्ट पेपर्स आपको अवेलेबल हैं, और पास्ट पेपर्स के साथ आपको जितनी भी आंसर कीज़ है वो भी अवेलेबल है सारी की सारी। तो आपको क्या करना है, ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आप अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए आंसर की चाहिए तो आपको कहीं भटकना नहीं है, किसी इधर उधर वेबसाइट से नहीं देखना है, आपको यूपीएससी आंसर पता होना चाहिए, यूपीएससी ने इस क्वेश्चन को क्या सही आंसर दिया। क्योंकि जीके के पेपर में ऐसा हो जाता है, काफ़ी बार होता है कि जो वेबसाइट्स हैं, जो कोचिंग सेंटर्स के जो वेबसाइट्स हैं, उन पर अक्सर कुछ और आंसर दिया होता है, लेकिन यूपीएससी का ऑफिशियल आंसर कुछ और होता है। आपको वो समझना पड़ेगा यूपीएससी ने क्यों ये आंसर दिया, सिर्फ क्या दिया उसी से काम नहीं चलेगा, क्यों दिया ये आंसर। और लास्ट पॉइंट जो मेरा क्या है यहाँ पर, वो इवन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिजिक्स में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन ज़्यादा करने ही नहीं है, आपको डायरेक्टली किससे प्रैक्टिस करनी है, सीडीएसई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। सीडीएस के एग्जामिनेशन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाइए, मैंने अभी आपको बताया, आप यूपीएससी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, आप उनकी आंसर की भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहीं से उठाइए और उन्हीं को प्रैक्टिस करिए, सिर्फ और सिर्फ वो आपके लिए सफिशिएंट है। क्यों? क्योंकि क्या है कि अगर आप कहीं बाहर से क्वेश्चंस लेते हैं तो एक स्पेसिफिक लेवल आप नहीं पहचान सकते कि फिर से किस लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व करें। हो सकता है बहुत ज़्यादा हार्ड न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने लगे, हो सकता है बहुत ईजी थ्योरी क्वेश्चंस को सॉल्व करने लगे। और ये मैंने बताया हंड्रेड परसेंट स्कोरिंग पोर्शन है, यानी कि इसमें आपके ईजी क्वेश्चंस भी आते हैं, चार तीन चार क्वेश्चन आपके जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। तो आपको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस एक ही जगह से करनी है, वो आपका C D S E previous year questions, कोई और क्वेश्चंस मत लगाइए। अब इससे क्या आपका देखिए कितना आपका टाइम भी सेव होगा, और ये जो टाइम सेव करके आप अपना काम कर रहे हैं इसी को बोलते हैं स्मार्ट स्टडी।
स्मार्ट स्टडी। अब स्मार्ट स्टडी जो होती है ना, उसमें प्लानिंग भी इन्वॉल्व होती है, अच्छी खासी प्लानिंग। उस प्लानिंग के लिए क्या है कि आपको पता होना चाहिए कि आप जो पहले स्टडी कर रहे हो किसको कर रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर जो हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं PHYSICS का सिलेबस क्या है यूपीएससी के। पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, यूपीएससी का सीडीएस का आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देख चुके होंगे, वहाँ पर जनरल साइंस का कोई भी सिलेबस नहीं दिया है। PHYSICS तो दूर की बात है, पूरे जनरल साइंस में कोई सिलेबस नहीं है। सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि anything which a person should know because due to his general awareness of things happening around him, इस इस टाइप का कुछ जो है वहाँ पे कोट किया गया उसके सिलेबस को। तो इसका मतलब शायद आप हिंदी में ये समझ रहे होंगे कि कोई भी चीज़ जो साइंस की ऐसे रिलेटेड चीज़ जो किसी भी पर्सन को जो आसपास की चीज़ों से अवेयर है उसको पता हो, लेकिन नहीं, PHYSICS में आपसे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, आपसे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे टर्म्स आएंगे, ऐसी चीज़ें आएंगी जो किसी नॉर्मल पर्सन को नहीं पता होती अगर वो स्पेशलाइज स्टडी ना करे। यूपीएससी लिखता है कि नो स्पेशलाइज स्टडी, बट यहाँ पे आपको स्पेशलाइज स्टडी करनी है। अब क्या करनी है मैं आपको बता देता हूँ, वो सिलेबस कहीं लिखा नहीं मिलेगा। ये सिलेबस मैंने जो है, मुझे पता है मेरे सी डी एस ई के प्रीवियस ईयर एनालिसिस से, वो मैंने सिलेबस आपको निकाल के दिया। बहुत ज़्यादा बड़ा सिलेबस नहीं है। तो अब ये स्टडी जो है आपको ये नाइन टॉपिक्स पर आपकी बेस्ड रहेगी। ये नाइन टॉपिक्स हैं, जिन्होंने एनसीईआरटी स्टडी करी है वो तो आराम से समझ जाएंगे, क्योंकि आप अगर एनसीईआरटी में देखेंगे तो ये जो पहले आपके चार टॉपिक्स हैं, ये चारों आपके आ जाते हैं नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी में, और उसके बाद जो आपके पांच टॉपिक्स हैं ये पांच टॉपिक्स आपके आ जाते हैं टेंथ क्लास की एनसीईआरटी में। अब जो है मेन टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा सा डिटेल में जाके। जो motion, force and gravitation, works, energy and power, ये जो पहले तीन टॉपिक्स हैं, पहले तीन, इन पहले तीन टॉपिक्स में यही है आपके मेजरली न्यूमेरिकल टॉपिक्स। इसके अलावा एक और है जो मेजरली आपका न्यूमेरिकल टॉपिक है, वो है एक तो आपका रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन और एक है आपका इलेक्ट्रिसिटी। तो इन चैप्टर्स में ही आपको न्यूमेरिकल पर ध्यान देना है। उसके अलावा किसी चैप्टर में अगर न्यूमेरिकल आते भी है तो they will be very very basic numericals, तो आपको वहाँ पे कुछ ज़्यादा ध्यान न्यूमेरिकल्स पर नहीं देना है। अब क्या है, मोशन जो है, मोशन में आपका पूरा स्पीड से रिलेटेड चीज़ें आ जाती हैं। यहाँ फोर्स एंड ग्रेविटेशन में आपका फोर्स के बारे में पूरा आ जाता है, ग्रेविटी के बारे में, बैलेंस फोर्सेज, अनबैलेंस फोर्सेज, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। वर्क एनर्जी पावर में अच्छे न्यूमेरिकल्स आते हैं इसमें लेवल के, इसको भी हम बाद में जब हमारा कोर्स वीडियो होगा उसमें हम डिटेल में बहुत ज़्यादा डिस्कस करेंगे इन सारे टॉपिक्स को। अब उसके बाद आपको बता दूं, जो ह्यूमन आई आपका टॉपिक है, इस ह्यूमन आई टॉपिक में मोस्टली बच्चे क्या गलती करते हैं, इसमें एक बायोलॉजिकल पोर्शन भी है ह्यूमन आई के स्ट्रक्चर को लेकर के, तो वो जो बायोलॉजिकल पोर्शन है ना वो भी आपको छोड़ना नहीं है। बायोलॉजिकल पोर्शन मतलब ये जो आई बनी होती है, इस आई में कौन सा पार्ट है आपका कॉर्निया, कौन सा पार्ट है आपका प्यूपिल, कौन सा पार्ट है आपका रेटिना, इस पर बेस्ड क्वेश्चंस भी थ्योरी के प्रीवियस ईयर्स में आए हैं। सिमिलरली साउंड में जो ईयर वाला पार्ट है, जो ईयर वाला आपका पार्ट है साउंड में, ह्यूमन ईयर, ये ईयर वाला जो बायोलॉजिकल पार्ट है ये भी आपको नहीं छोड़ना है और आपको ईयर के सारे पार्ट्स भी पता होने चाहिए कि कौन सा पार्ट कैसे फंक्शन करता है, किस पार्ट का क्या काम है। इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छा टॉपिक है जहाँ से न्यूमेरिकल्स आते हैं। और अगर आप PHYSICS में कोई टॉपिक छोड़ना चाहते हैं तो वो सिर्फ एक टॉपिक है, मैग्नेटिज्म, इसको आप छोड़ सकते हैं। क्यों? इससे ये होता है जो आपके ten to twelve questions per year physics से आ रहे हैं उनमें से मैक्सिमम तो ऐसा होता है कि इससे कोई क्वेश्चन आता ही नहीं है। कभी कभार सीजीएस के तीन या चार पेपर्स में से मिला करके आपको ऐसा मिलता है देखने को कि चलिए इससे दो क्वेश्चन आ गए, तो इसलिए यही वो एक टॉपिक है जिसको आप छोड़ सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा बता सक देता हूँ कि UDAAN INFINITY आपकी कैसे हेल्प करने वाला है आपकी सीडीएस की प्रिपरेशन को लेकर के, ये मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, हमारा जो है UDAAN INFINITY का नया बैच स्टार्ट हो रहा है, मिग ट्वेंटी वन बैच, जिसका नाम है the most important and guaranteed batch for C D S E one two thousand twenty one and two two thousand twenty one. अब यहाँ पे मैं इसे गारंटीड बैच क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हम यहाँ पर एक अकेले ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो कि आपकी आगे तक की गारंटी ले रहे हैं कि आपका आर्म्ड फोर्सेज में सिलेक्शन हो एज ए गजेटेड ऑफिसर, वो हम पूरी गारंटी ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर सिर्फ आपको रिटर्न के लिए प्रिपेयर नहीं करा रहे हैं, हम साथ में आपकी एसएसबी की जो जर्नी है उसके लिए भी आपकी पूरी प्रिपरेशन करवाएंगे एक स्पेशलाइज्ड आर्म्ड फोर्सेस के एक्सपीरियंस्ड ऑफिसर के द्वारा। ये कोर्स हमारा लॉन्च हो रहा है ट्वेंटी सेकेंड नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी को। अगर आप इसको इस कोर्स से रिलेटेड कोई भी आपको जानकारी लेनी है, आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो आप नीचे जो नंबर्स दिए हैं उन पर कॉल कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये नंबर्स मिल जाएंगे। यहाँ पर क्या है, जो UDAAN INFINITY आपके लिए स्पेशलाइज ऑफर लेके आया है, पहली बात तो आपको कोई ऐसा इंस्टीट्यूट मिलेगा नहीं जो आपको रिटर्न प्लस एसएसबी दोनों चीज़ों के लिए आपको ले रहा हो, बट यहाँ हमारा काम है आपको सिलेक्शन करवाना और आप मैक्सिमम मैक्सिमम सिलेक्शन हमें देना। तो इसलिए हमारा यहाँ पर क्या प्लान है कि अगर आप जो है UDAAN INFINITY का कोर्स आप लेते हैं और आप यहाँ पर ज्वाइन करते हैं, तो अगर आप उसके बाद सीडीएस की प्रिपरेशन करने के बाद सीडीएस क्वालिफाई करते हैं तो एसएसबी की प्रिपरेशन रहेगी आपके लिए फ्री, यानी उसके लिए आपको कोई भी एडिशनल चार्ज नहीं देना होगा। अब ये चैलेंज मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप इस चीज़ को कर पाते हैं अचीव या नहीं कर पाते हैं। अगर आप ये करते हैं तो आपको ये चीज़ आपको मिलेगी बिल्कुल फ्री और एसएसबी का पूरा गाइडेंस आपको मिलेगा और आगे तक की प्रोसेस में भी हमारा पूरा गाइडेंस रहेगा। तो UDAAN INFINITY आपका साथ कभी भी नहीं छोड़ने वाला है। अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई है तो उसको प्लीज़ लाइक करें। ऐसे आपके जो भी फ्रेंड्स हों जो सीडीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन, उनको ये सारी वीडियोस बहुत काम आएंगी, उनको आप ये वीडियो शेयर करें और UDAAN INFINITY के चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग और बड़ी डिटेल्ड स्ट्रेटजी वाली वीडियोस लेकर के आते रहेंगे। ये वीडियोस आपकी सीडीएस की प्रिपरेशन में बहुत आपके काम आएंगी। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का जो आइकन है वो भी आप जरूर दबाएं, क्योंकि ये वीडियोज़ आपको जितनी पहले मिलेंगी आपकी प्रिपरेशन में उतनी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। So thank you and all the best.